Hello friends, welcome to Abhilasha's kitchen. मैं अभिलाषा शर्मा अभिलाषा किचन में एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ। आज हम एक बहुत ही पॉपुलर रेसिपी बनाने जा रहे हैं और वो रेसिपी है कोल्ड कॉफ़ी। यह हमें हर होटल और रेस्टोरेंट में मिल जाती है। बहुत ही आसान है, इसके लिए हमें कुछ विशेष इंग्रेडिएंट्स की आवश्यकता नहीं है। बस थोड़े से ही इंग्रेडिएंट्स में हम बहुत अच्छी कोल्ड कॉफ़ी बना करके तैयार कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, हम बनाते हैं कोल्ड कॉफ़ी। कॉफ़ी तैयार करने के लिए यहाँ पर मैंने दो ग्लास ठंडा दूध लिया है। ये फुल फेट दूध है। आप कोल्ड कॉफ़ी बनाने के लिए फुल फेट दूध का यूज़ करें तो बहुत ही टेस्टी कॉफ़ी बनेगी। गरम करके और फ्रिज में रख दिया था जिससे कि ये काफ़ी चिल्ड हो गया है। और ये मैंने यहाँ पे कॉफ़ी ली है। आप यहाँ पे किसी भी ब्रांड की कॉफ़ी ले सकते हैं। ये कोको पाउडर है, ये बिल्कुल ऑप्शनल है। आपको पसंद हो तो ही आप काम में ले, वरना स्किप कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने तीन छोटे चम्मच चीनी के लिए हैं। चीनी आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। दो छोटी इलायची को यहाँ पे मैंने बिल्कुल बारीक पाउडर बना करके रख लिया है। इसे मैंने चीनी के साथ पाउडर बनाया है। इससे कॉफ़ी का फ्लेवर बहुत ही टेस्टी होगा। ये चॉकलेट है और ये आइस क्यूब्स हैं। फ्रेंड्स, अब हम देखते हैं कि कोल्ड कॉफ़ी किस तरीके से बनाई जाती है। कोल्ड कॉफ़ी तैयार करने के लिए सबसे पहले हमने जो यहाँ पर कॉफ़ी पाउडर लिया है, इसको हम एक बाउल में ले लेंगे। यहाँ पर मैंने दो ग्लास के लिए डेढ़ चम्मच कॉफ़ी पाउडर लिया है। अगर आप थोड़ी स्ट्रॉन्ग कॉफ़ी पीना चाहते हैं तो आप दो चम्मच कॉफ़ी पाउडर ले लें। तो ये मैंने डेढ़ चम्मच कॉफ़ी पाउडर लिया है। अब हम इसमें थोड़ा सा दूध मिला करके और हम इसे अच्छी तरीके से घोल लेते हैं। कॉफ़ी पाउडर दूध में भी मिला सकते हैं, बट अगर हम इसको इस तरीके से घोल के रखेंगे तो ये बहुत कॉफ़ी पाउडर बहुत अच्छे तरीके से घुल करके तैयार हो जाएगा। तो अब हमें क्या करना है कि हमने जो दूध लिया है उसमें हम चीनी डाल देंगे, आइस क्यूब्स डाल देंगे, इलायची पाउडर डाल देंगे और ये कॉफ़ी डाल देंगे। और मैं यहाँ पर कॉफ़ी को हैंड ब्लेंडर से बनाने जा रही हूँ। आप यहाँ पर इसे मिक्सी में भी बना सकते हैं या फिर आपके पास अगर विस्कर हो तो आप उससे भी बना सकते हैं। तो आप हैंड ब्लेंडर से भी कॉफ़ी बना सकते हैं। देखिए, अब हम दूध को अच्छी तरीके से फेंट लेंगे।
आप यहाँ पे देख सक रहे हैं कि कॉफ़ी में झाग बहुत ही अच्छे बन गए हैं। ये देखिए ऊपर ऊपर बहुत ही, बहुत सारे झाग नज़र आ रहे हैं। तो हमारी कोल्ड कॉफ़ी बन करके तैयार है। अब हम इसको सर्व करेंगे। तो इसको सर्व करने के लिए यहाँ पर मैंने दो कांच के गिलास लिए हैं और कॉफ़ी बनाने से पहले मैंने उसे सिर्फ दो मिनट के लिए फ्रीजर में रख दिया था। तो देखिए ये वो ग्लास है जिनको मैंने सिर्फ दो मिनट के लिए फ्रीजर में रख दिया है। ये बिल्कुल चिल्ड हो गए हैं। और इंग्रेडिएंट्स में आपको बताना भूल गई थी कि हम चॉकलेट सिरप लेंगे, जिससे कि हमारे ग्लास को हम डेकोरेट करेंगे। अगर आपके पास चॉकलेट सिरप है तो बहुत ही अच्छी बात है, नहीं तो आप चॉकलेट को मेल्ट करके और चम्मच से भी ग्लास को डेकोरेट कर सकते हैं। तो अब हम धीरे-धीरे चॉकलेट सिरप से ग्लास को डेकोरेट करेंगे। थोड़ा सा चॉकलेट सिरप हम बॉटम में भी डाल देंगे, जिससे कि कॉफ़ी बहुत सुंदर लगे। इसी तरीके से हम दूसरे ग्लास को भी डेकोरेट कर लेंगे। देखिए दोनों ग्लास बहुत अच्छे डेकोर हो गए हैं। अब हम इसमें कॉफ़ी डालेंगे। आप यहाँ पे देख सक रहे हैं कि बहुत ही अच्छे झाग बन करके तैयार हुए हैं। आप ये प्रोसेस मिक्सी में भी कर सकते हैं। मिक्सी में भी बहुत अच्छे झाग बन करके तैयार होंगे। दोनों ग्लास में मैंने कॉफ़ी डाल दी है और अब हमें क्या करना है कि हम जो ये कोको पाउडर, हमने जो ये कोको पाउडर लिया था उसकी हम एक चम्मच लेंगे, जो कि मैंने पहले से ही एक स्ट्रेनर में डाल रखी है। और हल्के हल्के हाथ से हम एक स्ट्रेनर से हम इसमें डाल देंगे। ये देखिए बहुत ही सुंदर तरीके से कॉफ़ी में गिरती है। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आपको पसंद हो तो ही डालें। और अब हमने जो यहाँ पे चॉकलेट ली थी वो चॉकलेट हम एक उस चॉकलेट को हम इस तरीके से स्प्रिंकल कर देंगे। और फ्रेंड्स अब हमारी कोल्ड कॉफ़ी बन करके पीने के लिए तैयार है। अब हम इसे सर्व करेंगे। देखिए बहुत ही सुंदर लग रही है। देखिए ये बहुत ही सुंदर लग रही है। तो आप इसे सर्व कीजिए और अपने मेहमानों से खूब तारीफ़ पाइए। तो फ्रेंड्स मुझे आशा है कि आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। तो आप मेरे तो आप मेरे चैनल अभिलाषा किचन को सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड कमेंट करके बताएँ कि मेरी रेसिपीज़ आपको कैसी लगी।
स्क्रीन के बीच में जो मेरी फ़ोटो आपको दिख रही है उस पर क्लिक करके मेरे Channel Abhilasha kitchen को सब्सक्राइब ज़रूर करें, यह बिल्कुल फ्री है।
Thank you.
तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Thank you.